जापान में अपना डंका बजाकर लौटते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। इस तरह खिलखिलाकर, ठहाका लगाकर हँसते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। नेताओं को गंभीर, चुप, शांत, दबाव में देखने के आदि हमारे देश में यकीनन कुछ अलग हो रहा है। मोदी सरकार के 100 दिन होने पर इस बदलाव को IBN7 के लिए आका देश की सबसे भरोसेमंद एजेंसी टुडेज चाणक्य ने। एजेंसी ने देश के 14 अहम शहरों में सभी वर्ग के लोगों से बात की। 18 साल की उम्र से ज्यादा के कुल 6,280 लोगों से बात की गई। अहम बात यह कि यह Survey मोदी सरकार के पूरे 100 दिन का लेखा जोखा है। मोदी सरकार का काम कैसा है, मोदी के काम की खूबियाँ क्या है, अगर अभी चुनाव हो तो BJP को मिलेंगी कितनी सीटें, 100 दिनों में और क्या कर सकती थी मोदी सरकार? इन सारे सवालों के जवाब बनकर आ रहे हैं देश की आवाज। देखिए IBN7 का एक्सक्लूसिव Survey.
तो पूरा सेट तैयार है, पूरी भूमिका बन चुकी है और अब बारी है इन आंकड़ों को आपके सामने रखने की। वो काम आकाश करें उसके पहले मैं परिचय करा दूँ अपने खास मेहमानों का जो इस चर्चा में इस Survey के विश्लेषण के लिए मेरे साथ जुड़ रहे हैं। मेरे साथ स्टूडियो में दो वरिष्ठ लोग हैं, वरिष्ठ पत्रकार नीलांजन मुखोपाध्याय, आपका स्वागत है, और साथ ही साथ परफेक्ट रिलेशंस के फाउंडर और कंसल्टिंग पार्टनर दिलीप चेरियन साहब मेरे साथ जुड़े हुए हैं। इसके साथ BJP के वरिष्ठ नेता मुख्तार अब्बास नकवी साहब हमारे साथ सीधे दिल्ली से जुड़ रहे हैं। मेरे साथ सुबोध कांत सहाय भी जुड़ेंगे कांग्रेस की तरफ से, अभी इस वक्त नहीं है, लेकिन हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी और हमारे सहयोगी चैनल सीएनबीसी आवाज के संपादक एडिटर संजय पुगलिया भी इस चर्चा में शामिल रहेंगे। शुक्रिया आप सबका हमारे साथ जुड़ने के लिए। आकाश, अब मंच आपका है, आपको नतीजे दिखाने हैं।
बिल्कुल सुमित, आइए देखते हैं कि देश की आवाज क्या है और उसके लिए हम सीधे वीडियो वॉल पर चलते हैं। और खास बात यह भी कि विधानसभा चुनाव बहुत दूर नहीं है, ऐसे में ये देखना बहुत महत्वपूर्ण होगा कि देश क्या सोच रहा है नरेंद्र मोदी सरकार के पहले 100 दिन के बारे में। एक एक करके तीन अहम मुद्दे इस वक्त हैं जो आपके सामने हम यहां पेश कर रहे हैं। सबसे पहला सवाल अभी आपके सामने वीडियो वॉल पे आने वाला है।
पहला सवाल यही कि मोदी सरकार क्या भ्रष्टाचार पर काबू पा सकती है, देश के लोग क्या सोचते हैं, और इसी के लिए आइए ये देखते हैं। सबसे पहले तो यही कि चौवन फीसदी लोग, यानी आधे से ज्यादा देश ये बात मानता है कि मोदी सरकार भ्रष्टाचार पर काबू पा सकती है, लेकिन नहीं कहने वाले सिर्फ एक चौथाई है, यानी कि देश को बहुत अपेक्षा है प्रधानमंत्री से और कुछ नहीं साफ तौर पे कहने वाले बाईस फीसदी लोग हैं। तो कुल मिलाकर जो यहां पर बात है ये बिल्कुल साफ है, और वो ये कि आधे से ज्यादा देश इस वक्त ये कह रहा है कि नरेंद्र मोदी सरकार पर उनको विश्वास है और उनको लगता है कि नरेंद्र मोदी भ्रष्टाचार पर काबू पा सकते हैं। अब दूसरा अहम सवाल जो कि सरकार के सिर्फ पहले सौ दिनों से ही जुड़ा हुआ है वो ये है कि क्या सौ दिन के मोदी राज में सांप्रदायिक घटनाएं बढ़ी हैं, जैसा कि खास तौर पे समाजवादी पार्टी और साथ ही साथ आरोप लगाते रही है कांग्रेस भी। तो ये देखिए, सौ दिन के मोदी राज में सांप्रदायिक घटनाएं बढ़ी हैं, ऐसा सिर्फ चौदह फीसदी लोग मानते हैं, ये महत्वपूर्ण है, और तैंतालीस फीसदी लोग ऐसे जो मानते हैं कि ये सही नहीं है। हालांकि तैंतालीस फीसदी लोगों ने इस पर साफ राय व्यक्त नहीं की है। तो ये एक और अहम बात है जिसमें न तो समाजवादी पार्टी आपको खुश नजर आएगी, न ही आपको कांग्रेस पार्टी और साथ ही साथ कुछ और दल जो कि सेक्युलरिज्म के नाम पर सबको नरेंद्र मोदी के खिलाफ इकट्ठा करना चाहते हैं। अब तीसरे सवाल पे आते हैं हम। पहले सौ दिन से जुड़ा ये तीसरा सवाल आपके सामने है कि पहले सौ दिन में नरेंद्र मोदी और क्या कर सकते थे। तो इसका जवाब देखिए, भ्रष्टाचार पर अगर वो और सख्त होते तो देश के तेरह फीसदी लोग ज्यादा खुश होते। लेकिन अगला वाला ध्यान से देखिए, और ये एक बड़ा संदेश है सरकार को कि महंगाई पे अगर कठोर कदम उठाया जाता तो देश की लगभग आधी जनता बहुत खुश होती, यानी कि यहां कुछ अपेक्षा है मोदी सरकार से, और ये बहुत महत्वपूर्ण है महंगाई का मुद्दा। दंगों पर कड़ा रुख दिखाते तो ज्यादा खुश होते देश के ग्यारह फीसदी लोग, उतने ज्यादा नहीं है। और साथ ही साथ एक और मुद्दा, जो कई और मुद्दे थे उनमें से बीस ऐसे, बीस फीसदी लोग ऐसे जो कि दूसरे मुद्दों को महत्वपूर्ण ठहरा रहे हैं, लेकिन यहां सबसे महत्वपूर्ण बात शायद यही है सुमित कि महंगाई एक अहम मुद्दा है और लोगों की नजर में जहां तक सांप्रदायिकता का आरोप लग रहा है BJP के ऊपर, नरेंद्र मोदी के ऊपर, अधिकतर लोग उससे सहमत नहीं है।
जी शुक्रिया, शुक्रिया आकाश, आप चर्चा में शामिल रहिएगा मेरे साथ। मैं पहला क्वेश्चन, पहला आंसर लेना चाहूंगा जाहिर तौर पर मुख्तार अब्बास नकवी साहब से। नकवी साहब, सौ दिन हो गए, अमूमन हर ओपिनियन पोल में बहुत तारीफ हुई है, हर जगह सौ दिन के कामकाज को ग्रीन सिग्नल के तौर पर आपकी पार्टी देख रही है, लेकिन एक चीज आपको भी माननी होगी कि महंगाई को लेकर अभी भी वो चीजें, वो आस पूरी नहीं हुई जिससे कि आपसे उम्मीद की जा रही थी।
<clears throat> देखिए, पहली बात तो एक बात बहुत साफ है कि देश की जनता ने छप्पड़ फाड़ जनादेश दिया है, छप्पड़ फाड़ करके वोट दिया है और एक तीस सालों से ज़्यादा के बाद एक अकेली पार्टी की पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनी है। निश्चित तौर से लोगों की अपेक्षाएं हैं, लोगों का विश्वास है और जब विश्वास होता है तो अपेक्षाएं भी होती हैं, उम्मीदें भी होती हैं। लेकिन एक बात समझनी होगी कि सौ, सौ दिनों में कोई किसी भी पार्टी सरकार का आकलन नहीं हो सकता, लेकिन इन सौ दिनों में हमने जो दस सालों की पॉलिसी पैरालिसिस का एक बड़ा भारी रोग था, एक कैंसर था, उसको खत्म किया है। दिन प्रतिदिन सरकार काम करती हुई दिख रही है और न केवल देश में विश्वास बढ़ा है बल्कि दुनिया में भी, दुनिया के वो देश जो भारत को तिरछी नजरों से देख रहे थे आज सीधी नजरों से नहीं देख रहे हैं बल्कि सर झुक से नजरें झुका करके देख रहे हैं और एक भारत को मजबूत और एक भारत को जो है वो एक उपजाऊ जमीन के रूप में देख रहे हैं। एक चीज। दूसरी चीज ये कि आज एक ऐसा प्रधानमंत्री है जिसका कि इकबाल है, जिसके कि प्रति लोगों का विश्वास है।
जी, आपने सारी बातों का जवाब दिया मुख्तार साहब पिछले दो मिनट के अंदर, लेकिन मेरा स्पेसिफिक सवाल महँगाई को लेकर था जिससे आप थोड़ा बचते हुए दिखाई दिए।
हाँ, नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं बचना है हम, बिल्कुल नहीं, हम बिल्कुल नहीं बचना है, बिल्कुल नहीं।
नीलांजन साहब, क्या BJP परेशान हो रही है इस? मैं मैं रिएक्शन लूँगा आपका। नीलांजन साहब, क्या BJP को लगता है कि एक चुनौती है जिस पर वो अभी भी परफॉर्म करके दिखाना है?
अगर नहीं मानेगी BJP की प्राइस राइज को कंट्रोल करना जरूरी है तो मेरे ख्याल से खतरे की घंटी बजने लगेगी। इसमें कोई दो राय नहीं है कि सरकार को जनता एक्सपेक्ट करती है कि थोड़ा सा और प्रोएक्टिव होना चाहिए था। अच्छे दिन आ गए हैं यानी ये एक मजाक बन गया है, क्या आपके अच्छे दिन आ गए हैं? बाकी जो चीज़ें हैं, आ, मैं शुरुआत करूंगा। आपने एक बात जो बहुत अहम कही कि 100 दिन पूरे होने पे मोदी साहब ने ना किसी ट्वीट में ना किसी बयान में कोई दिया है। एक कुछ बात याद दिलाना चाहूँगा, बहुत साल पहले जब धीरूभाई अंबानी जीवित थे, जब नरेंद्र मोदी बहुत ही एक साधारण भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता थे, उनको देख के कहा था कि ये बहुत लंबे रेस का घोड़ा है।
हम्म, हम्म।
नरेंद्र मोदी अभी भी लंबे रेस का घोड़ा है, वो उनके लिए 100 दिन पर्याप्त नहीं है, वो बहुत आगे की सोच रहे हैं। 10 साल की ऑलरेडी उन्होंने टारगेट बनाया, काफ़ी इंडिकेशन दिया है।
जी हाँ
बाकी जो दो सवाल हैं, अगर समय हो तो मैं बहुत क्विकली डिस्कस करना चाहता हूँ कि जो दो सवाल हैं उनके जो फाइंडिंग्स हैं, एक की अभी तक सेटिस्फैक्शन लेवल काफ़ी हाई है, वो जाहिर सी बात है कि 100 दिन बहुत कम समय होता है किसी भी सरकार का आकलन करने का। और दूसरी बात है कि जो कम्युनलिज्म की जो बात है कि क्या सांप्रदायिकता बढ़ी है, इससे ये साबित होता है कि जनता का रिस्पॉन्स है कि जो भारतीय जनता पार्टी का जो बेसिक जो लाइन है सांप्रदायिकता का, एक तरह से जो सांस्कृतिक राष्ट्रवाद को जो सेंटर स्टेज पे जो दोबारा पुनः लेके आए हैं, टेरिटोरियल नेशनलिज्म को नकारते हुए, उसकी काफ़ी सपोर्ट मिल रही है।
जी,
मेरे ख्याल से आगे के कई सालों में ये बहुत अहम बात होगी।
चलिए, इंपॉर्टेंट बात आप कह रहे हैं। संजय संजय पुगलिया, मैं एक रिएक्शन आपसे लूँगा। सुबोधकांत सहाय कांग्रेस के नेता भी मेरे साथ जुड़ गए, लेकिन संजय पुगलिया अब आपकी बारी है, क्योंकि मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कितनी लंबी रेस का घोड़ा है, जैसा कि धीरूभाई अंबानी ने कहा था, जिसको आज अंडरलाइन कर रहे हैं नीलांजन भाई।
इसका अनुमान जो बड़े-बड़े विशेषज्ञ हैं उनके लिए भी लगाना कठिन है, क्योंकि दिक्कत यह है पूरे पब्लिक कन्वर्सेशन की कि नरेंद्र मोदी को वो लगातार फॉलो या ट्रैक नहीं कर रहे थे। तो नरेंद्र मोदी कब क्या करेंगे, कहाँ से चौंकाएंगे, इतनी जानकारी उनके पास कहाँ से आती है, इतना दृष्टि उनके पास कहाँ से आती है, इसका अनुमान लगाना बहुत मुश्किल है। मैं ये समझता हूं कि उनके पास नेटिव इंटेलिजेंस के अलावा देश दुनिया में घूम करके जब हमारी नज़रों से वो दूर थे, इतना ज़्यादा अनुभव है कि हम जितना सोचते हैं उससे ज़्यादा लंबी दूरी तय करने वाले घोड़ा हैं वो।
बिल्कुल, अब आपसे पूछना चाहूंगा दिलीप सर, सांप्रदायिकता एक ऐसा इशू है, इन 100 दिनों के अंदर एक नया टर्म हिंदुस्तान ने देखा, लव जिहाद का। क्या ये चीज सांप्रदायिकता के साथ जोड़ के देखी जा सकती है और क्या इसकी वजह BJP है क्योंकि वो केंद्र में शासन कर रही है?
देखिए, इसमें दो चीजें जुड़े हुए हैं। एक तो ये है कि लॉ एंड ऑर्डर का जो सिचुएशन है यूपी में, उसमें लोगों में बहुत आ, निराशा है और दुख है। आ, इसमें सांप्रदायिकता के अलावा भी कई चीजें जुड़े हुए हैं। तो लव जिहाद जो टर्म इंपोर्ट किया गया इस मामले में, वो उस इंपोर्ट का कारण यह है कि इससे आ, जो न्यू जनरेशन के लोग हैं उनके सोच पे थोड़ा सा शायद ज़्यादा असर पड़ेगा। तो इसलिए मेरे ख्याल में BJP ने ये शब्द जो प्रयोग किया है, और BJP को इस वक्त ये फोकस है कि अब जो बाई इलेक्शंस आने वाले हैं यूपी में, उसके लिए एक दो चीजें जो है उभर के ऊपर ले आए ताकि उससे डिबेट हो जाए।
लेकिन लेकिन जो पोल है वो उल्टा चीज दिखा रहा है, वो ये कह रहा है कि 43% लोग हैं वो ये मानते हैं कि BJP के आने की वजह से सांप्रदायिक हिंसा की घटनाएं नहीं बढ़ी हैं। ये भी अपने आप में एक आश्चर्य करने वाली बात है जो, जो आपके व्यू पॉइंट से थोड़ा सा डिफर करता है। सुबोधकांत सहाय साहब, क्योंकि कांग्रेस अक्सर इसको मुद्दा बना रही है, BJP को सांप्रदायिकता फैलाने वाली पार्टी के नाम से आप उसको कहते रहे, लेकिन देश की जनता आपके साथ नहीं खड़ी है। कुल मिलाकर नरेंद्र मोदी के 100 दिन के शासनकाल को वो welcome कर रहे हैं, उसको पसंद कर रहे हैं और सांप्रदायिकता से भी उसको दूर कर रहे हैं।
देखिए, सौ दिन का शासनकाल को अगर इसलिए कि एक पाँच साल के लिए चुनाव चु, चुनी गई सरकार है तो उसको पसंद कर रहे हैं, इस पे हमें कोई इतराज नहीं है। लेकिन सौ दिन और ये पाँच साल के लिए जो आए हैं या दस साल का लंबे रेस का घोड़ा है, उसकी शुरुआत क्या होती है वो बहुत महत्वपूर्ण है। पूरा चुनाव महंगाई के सवाल पे मार्च के महीने में पांच कुछ पॉइंट था महंगाई, आज आठ पॉइंट पर है महंगाई। तो ऐसे स्थिति में मोदी जी को कहाँ आप तौलते हैं, ये भी उतना ही महत्वपूर्ण है जिसको 50 परसेंट लोगों ने कहा कि अगर ये ये काम किए होते तो अच्छा होता।
सुबोध कांत साहे जी, अगर आप ये मान रहे हैं कि जहां तक महंगाई का मुद्दा है वो सरकार के लिए खतरे की घंटी है, तो ऐसे में जो सेटिस्फैक्शन लेवल इस सरकार के साथ है, क्या वो विधानसभा चुनाव से पहले खास तौर पे आपके लिए खतरे की घंटी नहीं है?
दूसरा ये, मेरी बात मेरी मेरी बात सुन लीजिए आगे, उसके बाद नहीं, खतरे की घंटी से आले अलग हट करके मैं कह रहा हूं कि जो सरकार देश में आ गई है, उन, उन्होंने जिन सवालों पे सबसे ज्यादा डमरू बजाने का काम किया था, ढोल बजाया है, अभी बजा रहे हैं, तो ऐसे सवाल को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। इस पे इस सरकार को तौलना होगा कि कहां खड़ी है ये। दूस पचास परसेंट लोग कहते हैं कि होता तो अच्छा होता। दूसरा यह है कि सांप्रदायिकता एक घटना नहीं है। सांप्रदायिकता के या सांप्रदायिक विचारों को सामाजिक मान्यता क्या सरकार के द्वारा मिलती है, वो एक बड़ा सवाल है। घटना तो घट जाती है, लेकिन अगर आज तक का ये परिवेश रहा है कि सांप्रदायिक विचारधारा को सामाजिक मान्यता या सरकारी हद जो डंडा है वो कभी कमजोर नहीं हुआ है। मोदी जी ने कभी भी इतने घटनाएं हुई, बहुत सारे सवालों पे बात बोले, लेकिन मोदी जी ने नहीं, मोदी जी ने मेरी बात सुन लीजिए, मोदी जी ने एक शब्द भी, एक शब्द भी सांप्रदायिकता के सवाल पे नहीं बोला।
सुबोध कांत साय जी, आपकी जानकारी के लिए, आपकी जानकारी के लिए देश की जनता ने, सुबोध कांत साय साहब एक मिनट, आप, आप एक, एक मिनट मेरी बात भी सुन लीजिए। आप जिस ओपिनियन पोल के विश्लेषण के लिए यहाँ बैठे हैं, उस ओपिनियन पोल में हमने कल जो पार्ट वन दिखाया था, अगर आपने देखा नहीं हो तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, तमाम नीतियों पे, चाहे वो विदेश नीति हो, चाहे वो अर्थ नीति हो, चाहे वो आंतरिक सुरक्षा का मामला हो, जो तीन बड़ी नीतियां होती हैं किसी भी सरकार के चलाने के लिए चुनौती होती है, उन तीनों पैरामीटर्स पर देश की जनता ने मोदी सरकार के इनिशिएटिव को हाथों हाथ लिया है। और ये हम नहीं कह रहे हैं, ये देश भर के चौदह बड़े शहरों के उत्तर से दक्षिण तक, पूरब से पश्चिम तक के रहवासी कह रहे हैं।
देख
संजय पुगलिया साहब कुछ बोलना चाह रहे हैं, मैं उसके पहले संजय जी आपकी टिप्पणी जानूं। एक चीज मैं जरूर कहना चाहूंगा, इस बात को संजय जी क्या कांग्रेस समझ नहीं पा रही है?
नहीं, लेकिन लेकिन क्या मोदी जी को इस सवाल पे, इस सवाल पे अपनी बात कहनी चाहिए थी कि नहीं? नहीं, मैं मैं जो पूछ रहा हूं कि क्या मोदी जी को, देश के प्रधानमंत्री को सांप्रदायिक घटनाओं पे कोई अपनी चिंता जाहिर
मैं मैं इनको जवाब देता हूँ ना।
मुख्तार अब्बास नकवी जवाब कह रहे हैं, नकवी जी, नकवी जी जवाब दे रहे हैं।
करनी चाहिए थी या नहीं? वो उन्होंने नहीं किया।
सुबोध कांत जी सुन लीजिए।
मैं सुबोध का सुबोध कांत सहाय जी बहुत पार्टी कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं और मुझे आज बहुत खुशी हो रही है कि आज इनको महंगाई की भी चिंता हो गई, आज देश में जो पूरी अव्यवस्था है उसकी भी चिंता हो गई। अगर ये दस सालों तक इतनी ही चिंता करते तो इनके जो कुशासन के कुएं में करप्शन के कंकाल निकाले जा रहे हैं, तो कुशासन के कुएं से करप्शन के कंकालों को निकालने की जरूरत नहीं पड़ती।
क्यों नहीं होती?
आज जो है वो आपने महँगाई की महामारी हमें दी है और उस महँगाई की महामारी का इलाज हो रहा है, महँगाई की महामारी का इलाज हो रहा है और आपको हम विश्वास दिलाते हैं कि इस महँगाई की महामारी से देश उभरेगा और
भाई न, न, नकवी साहब नकवी भाई ये देश बहुत बदलाव देखा है, नहीं हो रहा है।
ये
जो आपने महँगाई की महामारी हमें विरासत में दी है उससे देश के लोगों को निजात मिलेगी और देश एक स्वस्थ होकर के और देश के लोगों के चौके चूल्हों तक, आम लोगों के चौके चूल्हे तक सामान्य चीजें पहुंचेंगी।
एक एक नकवी जी, सुबोध कांत जी, आप दोनों की बात हम सबको पता है, आप अपनी अपनी पार्टी की तारीफ करेंगे और दूसरे की आलोचना करेंगे।
यही मैं कहना चाहता हूँ नकवी साहब, नकवी साहब
सुबोध कांत साहब, एक मिनट, एक न्यूट्रल वॉइस सुनते हैं। संजय पुगलिया, आप कुछ बोलना चाह रहे थे महँगाई के मद्देनजर में।
नहीं, महँगाई के मुद्दे पर सिर्फ मुझे ये कहना है, और इसको अन्यथा न लें आप लोग, कि इतने कम समय में कम से कम पब्लिक अभी मोदी सरकार से इस बात पर नाराज नहीं है कि 100 दिनों में महँगाई कम क्यों नहीं की। ये हमारे लिए चर्चा के लिए बहुत अच्छा विषय है, लेकिन दरअसल हमारा ये जो सर्वे है ये तो थोड़ा कंजर्वेटिव है। जो दूसरे बहुत सारे सर्वेज हो रहे हैं, जो रियल टाइम सोशल मीडिया पे सर्वेज हो रहे हैं, जो सेंटिमेंट ट्रेंड को ट्रैक किया जा रहा है, उससे तो ये पता चलता है कि महँगाई बढ़ी है। जो लोग ये मानते हैं उस वो लोग मोदी सरकार को दोष नहीं दे रहे कि इनके कारण महँगाई बढ़ी है। मैं ये कहना चाहता हूं कि आम जनता बड़ी दानिशमंद होती है, महँगाई के इशू पे वो अभी से कोई नाराज हो जाए, इनकी अलोकप्रियता बढ़ जाए, ये एक दरअसल बेमानी सी बात है।
सुबोधकांत सहाय जी, आपके लिए क्या ये एक चिंता का विषय है जो अभी अभी संजय पुगलिया कह रहे हैं कि देश की आवाज आज भी यही है कि जो आप कहना चाह रहे हैं वो नहीं हो रहा है और अभी भी हनीमून पीरियड एक तरह से प्रधानमंत्री मोदी को मिला हुआ है।
भाई संजय भाई आप ठीक कर रहे हैं। नहीं मैं नहीं, जो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि जो संजय भाई कहा नाराज ना हो उनसे, मैं भी चाहता हूं कि 100 दिन में लोग नाराज नहीं हो, लेकिन ईमानदारी ये सरकार की होनी चाहिए कि 5% से 8% हो गई, इसका क्या जस्टिफिकेशन है?
मुख्तार अब्बास नकवी साहब,
ये तो होना चाहिए कि जब चुनाव मार्च में हो रहा था तो 5% था, अभी आज उसका कैसे क्या जस्टिफिकेशन?
नकवी साहब जवाब दीजिए, नीलांजन कुछ बोलना चाह रहे हैं। नकवी साहब आप जवाब दे दीजिए।
देखिए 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 सुबोधकांत भाई को मैं एक बार याद दिला दूं, जब इन्हें 2014 में हमने सत्ता दी थी तो उस वक्त जो है वो महँगाई दर तीन प्रतिशत थी। आपने जब हमें छोड़ा है तो उस वक्त महँगाई दर तेईस प्रतिशत के आसपास हो गई थी। अब आप जो है वो हमें बता रहे हैं कि पांच प्रतिशत से तीन प्रतिशत हो गई। देखिए, हम इस आंकड़ों के खेल में नहीं फंसना चाहते। हम तो ये चाहते हैं कि आम आदमी की जिंदगी आसान होनी चाहिए और उसके लिए हमारी सरकार ने पहले दिन से महँगाई पर कंट्रोल करने के लिए, जमाखोरी पर कंट्रोल करने के लिए, कालाबाजारियों पर कंट्रोल करने के लिए प्रभावी कदम उठाए हैं
आपकी, आपकी, आपकी आ, उस दिश
एक चीज, एक चीज आप मानेंगे
क्या एक्शन हुआ है?
और उसका असर
नीलांजन,
आपने
आने वाले दिनों।
में दिखाई पड़ेगा।
नकवी साहब बहुत है, एक्शन क्या हुआ है?
सुबोध कांत सहाय साहब, आपने क्या
एक्शन हुआ है,
नहीं, आपने
एक्शन लिया था? सुबोध
एक्शन हुआ है,
एक्शन क्या
कांत सहाय साहब,
आपको असर दिखेगा।
शुरू किया है?
सॉरी सॉरी टू इंटरप्ट,
हमें नकवी साहब
सुबोध कांत सहाय साहब, आपकी सरकार 10 साल रही, करप्शन के तमाम मामले उठे, मैं गिनाना शुरू करूंगा तो ये पूरा शो खत्म हो जाएगा, हम पूरी
नहीं, नकवी साहब आपने एक्शन क्या शुरू किया है?
नहीं नहीं, देखिए
फाइंडिंग्स नहीं दिखा पाएंगे।
आप
देखिए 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 सुबोध कांत जी, देखिए महंगाई का कारण क्या था?
एक एक मिनट, एक मिनट, नकवी जी, सुबोध कांत सहाय जी,
आपके यहां करप्शन की बात कर रहे हैं,
महंगाई का कारण हम प्राकृतिक नहीं मानते, महंगाई का कारण हम प्राकृतिक नहीं मानते।
नीलांजन कुछ बोलना चाह रहे हैं। मैं,
महंगाई का कारण करप्शन था, महंगाई का कारण घोटाला था,
नहीं, नहीं
और ये बात Survey में भी आ रही है कि चौवन फीसदी लोग मानते हैं कि करप्शन पर
महंगाई का कारण जनधन की लूट थी। महंगाई कोई प्राकृतिक कारणों से नहीं था।
आज मैं वही
काबू पाने की कोशिश
हमारा किसान तो जो
तो पूछ रहा
की है मोदी
है वो
हूं
सरकार ने।
मैं कुछ
कि अगर
ताबड़तोड़ जो
एनालिसिस
उस, उस
है फसलों
देना चाहता हूं कि चौवन
सरकार में सारी
का उत्पादन कर रहा था।
प्रतिशत लोग क्यों बाय एंड लार्ज महंगाई अभी भी बरकरार रहने के बावजूद क्यों लोगों को लग रहा है कि मोदी सरकार को दोषी नहीं करार दे रही है।
घटनाएं हो गई और आप उसका फायदा लेकर के यहां आ गए, तो इस सरकार में क्यों बढ़ रही है? सत्रह लोग आपके क्रिमिनल केस में क्यों शामिल लोग जो है मंत्री बने हुए, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने कहा?
कैंपेन के दौरान एक इमेज बन गई थी कि मोदी सरकार जो है या मोदी जी जो हैं वो एक कॉर्पोरेट फ्रेंडली सरकार लेके आएंगे, लेकिन वो जैसे ही सरकार में प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने कई बहुत महत्वपूर्ण सिग्नल उन्होंने पूरे देश को भेजे कि एक तो कि मेरी जो सरकार है वो द लास्ट मैन उसके लिए सरकार है, और जो भी रोल बैक्स, जो सब्सिडीज को रोल बैक करने की जो एक्सपेक्टेशंस थे वो उन्होंने ना किसी को रोल बैक किया, बल्कि अपना जो सोशल वेलफेयर प्रोग्राम्स था उनको बढ़ाया, सैनिटेशन में ले गए, गर्ल चाइल्ड के एजुकेशन पे ले गए, फिनेंशियल इंक्लूजन के ले गए। तो एक तरह से जो एक हिंदुस्तान का जो एक आम आदमी है उसको भरोसा हुआ कि ये सरकार जो प्रोजेक्टेड थी कि अमीरों की सरकार होगी, अमीरों की सरकार शायद नहीं होगी, उनके लिए करेगी, लेकिन हमको अबैंडन नहीं कर दे रही, हमको बिल्कुल छोड़ नहीं देगी, हमारी जो मोटे तौर पे जो रोज की जो जरूरतें हैं उनको पूरा करेगी।
ठीक है, ठीक है। आप, आप जो कह रहे हैं इसी, इसी बात को मैं दिलीप चेरियन साहब से पूछना चाहूंगा। चेरियन साहब, क्या आपको लगता है कि जो पब्लिक परसेप्शन है, एक बात तो सच है कि महंगाई से लोग परेशान हैं, लेकिन क्या वो कुछ और समय देने को तैयार है मोदी सरकार को? क्या ये बात सामने आ रही है? और ये समय भी तो कभी ना कभी खत्म होना है।
देखिए, पब्लिक परसेप्शन में मेरे ख्याल में मोदी सरकार को और टाइम दिया जाएगा। दूसरी चीज यह है कि पब्लिक को यह भी पता है, हमें सबको पता है कि इस बार मानसून जो है वो पूरा कंप्लीट मानसून नहीं है, तो लोगों को अब एक्सपेक्टेशन ऑलरेडी है कि महंगाई तो जल्दी रोकने वाला नहीं है। तो मेरे ख्याल में मोदी सरकार को और भी टाइम मिल गया है। अ, ये जो लड़ाई है, महंगाई की लड़ाई, उनके लिए तो और 200 दिन शायद उनको मिलेगा, जब तक पब्लिक का पेशेंस उनके साथ रहेगा। और आगे जाकर अगले तीन महीने में हमारा फेस्टिव सीजन आता है और उसमें भी लोगों को पता है कि उस टाइम तो सारी चीजें के प्राइस ऊपर जाते हैं।
एक एक बहुत फेयर, बहुत फेयर, मैं इस ओपिनियन पोल से थोड़ा हटके, क्योंकि आप एक पब्लिक फिगर हैं, आप ब्रांड के बारे में बात कर सकते हैं, मोदी एज ए ब्रांड के बारे में।
तो मेरे
इन सौ दिनों का अगर आपको रेट करना पड़े इस सरकार को, इस और नरेंद्र मोदी को, आप कैसे रेट करेंगे इंडिविजुअली?
मैं तो रेट करूंगा around seven to seven point five out of ten.
Fair,
और उसमें, और उसमें ये कारण है कि मोदी का जो परफॉर्मेंस होगा उसके लिए उन्होंने जुडिशरी पे जो जो चेंजेस किया है ब्यूरोक्रेसी पे इंडस्ट्री
डिस्टिंक्शन मार्क्स।
बिल्कुल।
पे मीडिया पे ये सारी चीजें अब तैयार है।
एक
अब जाके आगे 200 दिन में उनका एक्सपेक्टेशन भी हाई होगा और शायद उनका डिलीवरी अगर ये स्ट्रक्चर ठीक है तो उनका डिलीवरी भी हो सकता है।
बिल्कुल, मैं आऊँगा बाकी लोगों के पास भी। अभी हम ब्रेक की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, ब्रेक का वक्त हो रहा है। मुख्तार अब्बास नकवी साहब भी हमारे साथ हैं और सुबोध कांत सहाय साहब भी। सुबोध कांत सहाय साहब, शायद मुझे ऐसा बताया जा रहा है कि आपको जाना है, अगर आपको जाना है तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा। यहाँ पे अगर आप रुकना चाहें तो बहुत मोस्ट welcome you are. Break में जाएं उसके पहले मैं बता दूं कि ये टुडेज चाणक्य और IBN7 ने मिलकर Survey कराया और ब्रेक के बाद जब हम आप लौटेंगे तो आकाश आपके सामने वो आंकड़े लेकर आएंगे जिस पर पूरे देश की इस वक्त निगाहें हैं कि आज की तारीख में लोकप्रियता का क्या पैमाना हो चुका है। क्या BJP की सीटें बढ़ती हैं अगर चुनाव हो जाए? क्या नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता इन 100 दिनों में अपने कामकाज के बदले में बढ़ी है? उसका विश्लेषण, उसके आंकड़े इस छोटे से ब्रेक के बाद आप बने रहिए IBN7 के साथ। एक बार फिर आप सबका ब्रेक के बाद स्वागत है। बात हो रही है टुडेज चाणक्य और नेटवर्क 7 के, नेटवर्क 18 के IBN7 के इस ओपिनियन पोल के आपको तमाम आंकड़ों के लिए, खासकर वो आंकड़े जो सबसे ज्यादा दिलचस्प होने वाले हैं कि क्या नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता बढ़ी है, देश की जनता उनको किस तरीके से आंकती है, और साथ ही साथ क्या BJP दोबारा सरकार बना सकती है, उसकी सीटें बढ़ सकती हैं। ले चलता हूं आकाश के पास।
बिल्कुल सुमित, मोदी सरकार के 100 दिन के कामकाज पर तीन सबसे अहम सवालों पर देश की आवाज। सीधे पहले सवाल पर चलते हैं। पहला अहम सवाल इस वक्त जो हम ब्रेक के बाद ले रहे हैं, मोदी सरकार का 100 दिन का कामकाज कैसा रहा है और ये है इसके नतीजे। ये देखिए, देश की आवाज है ये, इकतालीस फीसदी लोग प्रधानमंत्री मोदी के साथ खड़े हुए नजर आ रहे हैं। प्रभावी, तेज और उद्देश्यपूर्ण है सरकार का कामकाज। लेकिन साथ ही साथ 10% ही लोग ऐसे हैं जो इस सरकार को औसत बता रहे हैं और 8% लोग हैं जो सुस्त और विचारहीन, यानी सीधे सीधे विरोध करने वाले लोग बहुत कम हैं, लेकिन जिनको अपेक्षाएं बहुत थी मोदी सरकार से, ऐसे भी लोग हैं और कह रहे हैं कि उतना असरदार काम नहीं है जितना कि वो अपेक्षा कर रहे थे। 35% ऐसे लोग हैं, सिर्फ 6% लोगों ने इस पर कोई साफ राय व्यक्त नहीं की। इसी तरह एक और अहम सवाल, ये दूसरा अहम सवाल इस वक्त का ब्रेक के बाद जो हम ले रहे हैं वो देखिए, इस Survey का एक और बेहद महत्वपूर्ण सवाल है ये, और वो ये कि मोदी सरकार के अब तक के कामकाज से, 100 दिन के कामकाज से कितने संतुष्ट हैं लोग? और सीधा सीधा जवाब छियासठ फीसदी, यानी देश के हर तीन में से दो आदमी ये सोचते हैं कि मोदी सरकार का कामकाज अब तक अच्छा रहा है।
और ऐसे लोग जो कि खुश नहीं है, ये सिर्फ 19 फीसदी है, और जिन लोगों ने साफ-साफ राय व्यक्त नहीं की ऐसे 15 फीसदी लोग हैं। और तीसरा और शायद चुनाव की दृष्टि से सबसे अहम सवाल आपके स्क्रीन पर अब आने वाला है, और वो ये है, अभी अगर चुनाव हो जाए तो क्या BJP की सीटें बढ़ जाएँगी? एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है, लेकिन बेहद अहम सवाल है, जिससे मालूम पड़ता है कि प्रधानमंत्री मोदी की रेटिंग कैसी है। इक्यावन फीसदी लोग, यानी कि देश की आधी जनसंख्या ऐसी है जो सोचती है कि आज अगर चुनाव फिर से हो जाए तो BJP की सीटें बढ़ जाएँगी। तो ऐसे कितने लोग हैं जो ये सही नहीं मानते? सिर्फ 26 फीसदी लोग ऐसे हैं, और साफ-साफ तौर पे जिन्होंने अपनी राय व्यक्त नहीं की है वो 23 फीसदी लोग हैं। तो सुमित, कुल मिलाकर प्रधानमंत्री जब देश लौट रहे हैं तो देश जब वो बाहर थे पूरी तरह उनके साथ था, चुनाव में साफ-साफ साथ था ही, और अभी भी प्रधानमंत्री मोदी के साथ नजर आ रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल, शुक्रिया आकाश। आगे बढ़ेंगे और, और भी तमाम आंकड़े हैं, लेकिन एक रिएक्शन मैं जरूर लेना चाहूंगा कांग्रेस की तरफ से। अब हमारे साथ जेपी अग्रवाल साहब जुड़ेंगे, कांग्रेस के नेता, उनसे भी हम बात करेंगे। लेकिन संजय पुगलिया जी, मैं आपका एक रिएक्शन लेना चाहूंगा इन आंकड़ों पर। क्या ये आंकड़े चौंकाते हैं या ये एक्सपेक्टेड है कि नरेंद्र मोदी वाकई में काम करते हुए प्रभावशाली तरीके से इन 100 दिनों में दिखाई दिए हैं?
आ, सुमित, दरअसल ये हमारा अपना सर्वे है तो हमको पूरी तरह से ओन करना चाहिए, लेकिन मैं फिर कहूंगा कि ये कंजर्वेटिव अनुमान है। आ, मैं ये समझता हूं कि दरअसल चुनाव के बाद से नरेंद्र मोदी की निजी लोकप्रियता अप्रूवल रेटिंग में सिग्निफिकेंट बढ़ोतरी हुई है। ये मैं मल्टीपल सर्वेज को ट्रैक कर रहा हूं, उसके आधार पर आपको बता सकता हूं कि उनकी पॉपुलैरिटी चुनाव के वक्त से बढ़ी है। जब उस वक्त हम पैंसठ परसेंट बता रहे थे, आज वो औसत पचहत्तर से अस्सी परसेंट आ रहा है। रहा सवाल चुनाव अभी हो तो हाँ, वो मूड और मोमेंटम बरकरार है और अभी मुझे नहीं लगता कि BJP के बारे में भी कोई री रेटिंग करने के मूड में जनता है।
बिल्कुल, आप भी इसको मानेंगे?
देखिए सुमित, जहाँ तक कोई भी सरकार अगर एक काफ़ी अच्छे मेजॉरिटी से जीत के आती है तो एंटी इनकम्बेंसी सेट इन करने के पहले कम से कम डेढ़ से दो साल का वक्त लगता है। अगर हम इतिहास में जाएं, राजीव गांधी की सरकार उन्नीस सौ चौरासी के एंड में दिसंबर में चुन के आई थी, तो पिचासी और छियासी, उन्नीस सौ पिचासी और छियासी दो साल पूरे थे जब तक एक तरह से हनीमून पीरियड चलता रहा था। सिर्फ 86 के एंड में जाके आ, सरकार के खिलाफ मूड बनने लगा था। तो जाहिर सी बात है, कोई भी सरकार जिस तरह की मेजॉरिटी भारतीय जनता पार्टी लेके आई है, जब तक वो हराकिरी नहीं करे तब तक मुझे नहीं लगता कि ये जो सर्वे के जो नतीजे हैं हमको किसी भी तरह से चौंका देने चाहिए, बल्कि जो BJP की जो सीट बढ़ती हुई दिखती है वो इसलिए दिखती है क्योंकि ऑपोजिशन बिल्कुल रडरलेस है। हम कुछ देर पहले सुबोधकांत सहाय जी को सुन रहे थे, उनकी कैंपेन जितनी बैंकरप्ट थी उस समय उतनी ही बैंकरप्ट उनकी रिस्पॉन्स आज के तारीख में भी है। तो कोई इंप्रूवमेंट, कोई विश्लेषण कैंपेन के बारे में नहीं हुई इतनी बड़ी हार के बारे में। तो जाहिर सी बात है लोग कांग्रेस की तरफ दोबारा क्यों देखेंगे, इंतजार करेंगे भारतीय जनता पार्टी गलती करे। और फॉर्चुनेटली अभी तक मोदी जी ने कोई गलती नहीं की उस तरह से।
और आश्चर्य की बात यह है कि शायद मैं आपको बताऊँ दिलीप कि कल जब हमारा जो फर्स्ट पार्ट था इस ओपिनियन पोल का, उसमें दो सवाल ऐसे थे जो बहुत स्पेसिफिक थे कांग्रेस जिसको इशू बना रही थी इन सौ दिनों में। एक तो एलओपी का इशू, देश की जनता ने वहां भी मोदी के साथ मैंडेट दिया और कहा कि जो मोदी साहब ने किया वो ठीक किया। गवर्नर्स को रिप्लेस करने वाला इशू, वहां भी देश की जनता ने मोदी को इशू सपोर्ट किया और कांग्रेस के साथ नहीं खड़े दिखाई दिए। यानी कांग्रेस के पास मुद्दों की कमी साफ तौर पर इन सौ दिनों के अंदर भी दिखाई दे रही है कि वो कोई इशू ढूंढ ही नहीं पा रहे हैं जिससे पार्टी को रिवाइव कर सके।
देखिए, पार्टी का रिवाइवल तो बहुत दूर की बात है, जब तक पार्टी में नया लीडरशिप का बात नहीं होगा, नया लीडरशिप, नया लीडरशिप के बाद नहीं होगा तब तक उस पार्टी में नया सोच भी आना बड़ा मुश्किल है।
नया, राहुल से भी नया, रेहान,
पर जो 41 परसेंट का जो फिगर आपके आंकड़े दिखा रहे हैं कि 41 परसेंट सपोर्ट कर रहे हैं, मोदी का विक्ट्री में 31 परसेंट नेशनल वोट शेयर था BJP को, तो वहां से 41 होना एक बहुत बड़ा चीज है।
बिल्कुल। फिनोमिना।
और उसमें मेरे ख्याल में आगे जाके ये बाईपोल से आगे भी जो स्टेट्स की इलेक्शन होंगे उस पे मेरे ख्याल में नजर देना चाहिए और उस विक्ट्री उससे भी आगे जाके राज्यसभा के इलेक्शन और कॉम्पोजिशन में बहुत इफेक्ट होगा। तो मेरे ख्याल में शायद वो न्यूज के लिए आपको वेट करना पड़ेगा, पर वो न्यूज भी आने वाले ही हैं।
जेपी अग्रवाल कांग्रेस के नेता मेरे साथ जुड़ गए। जेपी अग्रवाल साहब, स्वागत है आपका। स्वागत तो कर रहा हूं लेकिन सवाल थोड़ा कड़वा है, माफी के साथ आपसे पूछ रहा हूं। उम्मीद है कि आप बुरा नहीं मानेंगे, आपके चेहरे की मुस्कुराहट आगे भी कायम रहेगी। यही जानना मैं आपसे चाह रहा था, ये सौ दिन हो गए, BJP की लोकप्रियता बढ़ती जा रही है, नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता बढ़ती जा रही है, BJP की सीटें अनुमान के मुताबिक बढ़ती जा रही हैं। अगर आज की तारीख में चुनाव हो जाए, कांग्रेस की सीटें कम होती दिखाई दे रही हैं। क्यों, कहां गड़बड़ हो गई, क्यों कांग्रेस पार्टी अपने आप को रिवाइव नहीं कर पा रही है?
सर, आपके सवाल के दो पहलू हैं। पहला ये कि आप जो आंकड़े बता रहे हैं या आप लोकप्रियता के बारे में कह रहे हैं, तो ये किस पर आधारित है? क्या मैं जान सकता हूं कि जो मुद्दे इन्होंने चुनाव में कांग्रेस के खिलाफ उठाए थे, जैसे महंगाई था, पाकिस्तान था, इन्होंने कहा था देश को बेच दिया, इन्होंने कहा काला धन हम लाएंगे, तो मैं ये जानना चाहता हूं इनमें से कौन से कदम इन्होंने बढ़िया उठाए? माफ
मुख्तार।
अब्बास नकवी साहब जवाब देना चाहेंगे।
करना अभी जो जापान गए तो सर मैं एक मिनट, मुझे अपनी बात
Survey
देखिए, पहली बात
पूरी करने दें, वरना वो बात पूरी नहीं होगी।
अच्छा जेपी जी, बात पूरी कीजिए, बात पूरी कीजिए।
एक मिनट दे दें मुझे। अभी जापान गए, जापान में न्यूक्लियर एग्रीमेंट होना था जो नहीं हुआ, और ये सिर्फ एक झुंझुना लेकर आ गए दो लाख करोड़ का, जो पांच साल में इन्वेस्टमेंट होना है। क्या आज से पहले कोई हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री बाहर नहीं गया? क्या महंगाई कम हो गई? क्या काला धन आ गया? तो माफ करना, एक जो सरकारें पहले चलती रही हैं वो सरकार आज भी चल रही है। क्या चीज नयापन हुआ है इसके अंदर, मैं नहीं समझ पाया। ये अभी तक कांग्रेस की सरकार को गलत नहीं साबित कर पा रहे, ये मैं कहना चाहता हूं।
नकवी साहब आपकी बारी।
नहीं, देखिए, पहली बात तो ये है कि हमें तो ये लगता था कि कांग्रेस पार्टी जब जनता ने जनादेश दिया है तो उसको स्वीकार भी करेगी और अपनी हार का आत्मचिंतन भी करेगी। लेकिन हार के आत्मचिंतन के बजाय हार की हताशा और डिफीट का डिप्रेशन अभी भी कांग्रेस पार्टी में बहुत साफ दिखाई पड़ता है। देखिए, एक बात हमें समझना होगा कि आज देश का माहौल बदला है, देश का मिजाज बदला है और देश के लोगों का मूड बदला है। और न केवल देश के लोगों का बल्कि पूरी दुनिया का भारत को देखने का नजरिया बदला है। ये अगर 100 दिनों के अंदर, देखिए 100 दिनों में किसी सरकार का आकलन नहीं हो सकता। हमें भी मालूम है कि हम जो है वो हमें, हमसे जो अपेक्षाएं हैं लोगों की, वो बहुत अपेक्षाएं हैं और अपेक्षा होना स्वाभाविक है, लेकिन उन अपेक्षाओं को हम नकवी
लेकिन नकवी साहब, नकवी साहब इस बात का जवाब जरूर दे दीजिए, क्योंकि बहुत सी दर्शक आपको देख भी रहे होंगे। स्पेसिफिकली एक मामला जेपी अग्रवाल ने उठाया कि जापान में जो सिविल न्यूक्लियर डील पे कॉन्ट्रैक्ट होना, साइन होना था, वो नहीं हो पाई। क्या ये फेलियर है? क्या ये नाकामी है?
हमारे अग्रवाल साहब बहुत अच्छे मित्र हैं। हम पहली बात उनको ये बताना चाहते हैं कि प्रधानमंत्री जी ने जो जो वहां उपलब्धियां हासिल की उस पे आप जरा चर्चा कर लीजिए, और जो नहीं हुआ वो अभी खत्म नहीं हुआ, अभी सितारों के आगे, सितारों के आगे जहां और भी है, अभी आप चिंता मत करिए।
आपने बैंड बजाया वहां, सिर्फ बैंड बजाया है,
अभी जो है वो प्रधानमंत्री जी ने अगर, अगर, अगर प्रधानमंत्री जी ने जापान में जाकर के उपलब्धि हासिल की, जापान के भारत के प्रति जो रुख और सोच है वो बदला है, एक चीज।
सपने मत देखो, सपने मत देखो। सवाल ये, हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री गया है, आपकी कोई बैकग्राउंड नहीं था उसमें, आपने कोई बैकग्राउंड वर्क नहीं किया।
दूसरी चीज ये, दूसरी चीज ये, ये
वहां न्यूक्लियर डील के गए थे, वो होनी चाहिए थी या नहीं होनी चाहिए थी।
मैं बोलूं अभी कि आप बोलते रहेंगे?
नीलांजन जी, आपने आपने दोनों पक्षों की बात सुनी, लेकिन आप आपका क्या विचार है नीलांजन जी?
मैं, मैं एक चीज, नहीं, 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 दोनों पक्षों की बात नहीं हुई ना।
नहीं, मुझे ये लगता है कि कांग्रेस को थोड़ा सा और स्पेसिफिक होना पड़ेगा, इस तरह से बिल्कुल जनरल
अरे भैया दोनों मेरी बात करने दीजिए आप।
नकवी जी आ रहा हूं आपके पास, नीलांजन कुछ बोलना चाह रहे हैं न्यूक्लियर डील को लेकर, सुन लीजिए।
बातें करना कि मैं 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 कि जैसे जापान में जो न्यूक्लियर डील की बात है, ये समझना पड़ेगा।
नहीं, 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 आप बात तो पूरी होने दीजिए ना।
अग्रवाल जी बहुत सीनियर वरिष्ठ नेता है, उनको समझना पड़ेगा कि जापान जैसे मुल्क में न्यूक्लियर इश्यूज पे किसी भी मुल्क के साथ कोऑपरेशन का एग्रीमेंट साइन करने के लिए एक बहुत लंबी पॉलिटिकल प्रिपेयर्डनेस होती है जो जापान की जो लीडरशिप है उसको करनी पड़ती है।
बिल्कुल, वहाँ सेंसिटिविटीज अलग है।
वहाँ न्यूक्लियर किसी भी देश के प्रति न्यूक्लियर डील का जो एग्रीमेंट उसको साइन करने के लिए उतनी ही मेहनत करनी पड़ेगी जितना किसी भी सरकार को हिंदुस्तान में सब्सिडीज को रोल बैक करने के लिए करना पड़ता है।
तो आप क्या करने गए थे वहाँ?
एक दिन अचानक उठ के डील साइन नहीं हो सकती है, उसके लिए एक बहुत लंबी तैयारी होती है, उसकी शुरुआत मेरे ख्याल से हो गई है।
तो साहब,
जहाँ तक जो दूसरे स्पेसिफिक चीज है, ब्लैक मनी का मामला जो है बहुत कंट्रोवर्शियल है, BJP के अंदर से आवाजें उठी हैं कि ब्लैक मनी किसी भी सरकार के लिए वापस ला पाना मुश्किल है, लेकिन एसआईटी का
संजय पुगलिया जी, कोई भी सरकार ब्लैक मनी ला ही नहीं सकती, एक ये परसेप्शन बनाने की कोशिश कांग्रेस की ओर से हो रही है, क्या ये सही है?
नहीं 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 पाँच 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 दिनों में सरकार ने एसआईटी ब्लैक मनी के बारे में गठित की।
सर आपने क्यों वायदा करा?
और वो ये वो सरकार थी जो पहले जो अभी ब्लैक मनी की चिंता कर रही है, उस समय ब्लैक मनी पे व्हाइट ब्लैक मनी पे व्हाइट पेपर के बजाय ब्लैक पेपर लेके आ गई थी।
आपने ये कहा था कि हम सौ दिन के अंदर ब्लैक मनी ले आएँगे, स्विट्जरलैंड से पैसा ले आएँगे। सर माफ करना, मैं समझ नहीं पा रहा ये जवाब क्या है।
<laughs> मैं आप दोनों वरिष्ठ नेताओं से रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप लोग एक एक करके बात करेंगे तो दोनों की बातें जनता सुन पाएगी, दर्शक सुन पाएँगे। संजय पुगलिया, जो बात आकाश ने पूछी वही मैं आपको दोबारा टॉस करता हूँ इसके पहले कि हम ब्रेक में जाएँ। क्या ब्लैक मनी को लेकर सीरियस दिखे इन सौ दिनों में सरकार के लोग, सरकार के कामकाज का तरीका?
देखिए, हालाँकि वो सुप्रीम कोर्ट के कहने पर बनी है, लेकिन एक एसआईटी बनी है, लेकिन ब्लैक मनी का जो मुद्दा जिस तरीके से डिस्कस हो रहा है, आ, मेरे हिसाब से वो बहुत बेमानी है।
बिल्कुल
पब्लिक डिस्कशन में ये थोड़ा सा मसालेदार इशू लगता है। जिस ब्लैक मनी को हम वापस लाने की बात कर रहे हैं वो ब्लैक मनी वहां नहीं है जहां हम समझते हैं, हमको जहां हमारे नेता समझाते हैं, ये कहीं और है। ज्यादा बड़ी बात यह है कि हिंदुस्तान में ब्लैक मनी जनरेट नहीं हो, इसको रोकने के लिए क्या कर रहे हैं। ज्यादा बड़ी बात यह है कि जीएसटी को लागू करने के लिए क्या कर रहे हैं, क्योंकि ब्लैक मनी को रोकने का देश का सबसे बड़ा टूल वो होने जा रहा है। ब्लैक मनी को रोकने का काम 100 दिनों में हो पाना बिल्कुल घोर असंभव सी बात है। इस कसौटी पर इस सरकार को आंकना मेरे ख्याल से इररेलेवेंट है।
तो इन्होंने झूठ बोला।
नहीं नहीं, झूठ तो फिर आपने भी बोला जेपी अग्रवाल साहब, आप तो दस साल रहे,
नहीं नहीं, कोई झूठ नहीं बोला।
सर, सर चुनाव में कहा इन्होंने सौ दिन में ब्लैक मनी लाएँगे, हम सौ दिन में काला धन लाएँगे।
आप तो दस साल रहे अग्रवाल साहब। ये
बाबा रामदेव ने बहुत बड़े बड़े शब्दों में BJP के मंचों से कहा।
ये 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 चूंकि ये ये
अरे भाई, बाबा रामदेव
सर मैं तो यही
मेरे ऊपर अग्रवाल
हमारे हमारी
जानना चाहता हूं,
साहब का रिएक्शन आ रहा है।
पार्टी के नेता नहीं है भाई।
आप क्यों भाग रहे हैं?
अग्रवाल साहब, बाबा रामदेव हमारे पार्टी के नेता नहीं है।
जी
एक मिनट,
बाबा रामदेव जी ने आपसे भी कहा था, तो इसलिए आपने बहुत उनकी
बहुत
नहीं, लेकिन बाबा रामदेव आपके लिए वोट तो बटोर रहे थे ना, मुख्तार अब्बास नकवी साहब,
चिंता कर ली। इस हम हम जो है वो काले धन काले
कंधे पे हटा के घूम रहे थे
उसको
धन काले धन
आप
आप छोड़ नहीं सकते।
में काले धन, सुनिए, काला धन अगर दुनिया के किसी कोने में भारत के लोगों का है तो वो वापस आएगा, वो वहां पर नहीं रहेगा, ये आप समझ लीजिए।
उसको, कंधे पे उठा के घूम रहे थे बाबा को। सौ सौ दिन का वायदा, सौ दिन का वायदा।
आपने जितना जो है वो गोल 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 अच्छा अग्रवाल साहब जरा किस पेपर में किस जगह पर किस इलेक्शन मैनिफेस्टो में हमने सौ दिन की बात करी? जरा आप बताइएगा हमको। अरे कम से कम जो है वो हारने के बाद कुछ सही सच बोलिए।
अब सारे मंचों के भाषण सुन लो अपने आप, सारे जितने मंचों, जितने भाषण आपने चुनाव के दौरान दिए हैं, सबने सौ दिन के लिए कहा था आपने।
हारने के बाद हारने हारने के बाद हमने कहा हाँ
नहीं नहीं, लेकिन नकवी साहब, सबसे अहम सवाल और थोड़ा सा ही समय है, आप विश्वास दिलाते हैं आएगा और कितने समय में आएगा आप बता दें।
अगर कहीं काला धन है तो वो वापस आएगा। सौ दिन, दो सौ दिन, पाँच सौ दिन की बात नहीं की।
सौ दिन नहीं तो कितने समय में आएगा आप बता दें।
हमने कहा ना कि अगर दुनिया के किसी कोने में, चाहे वो इटली में हो, चाहे अमेरिका में हो, चाहे
जी।
हम आप
ब्रिटेन में हो, और चाहे कहीं पर भी हो, वापस आएगा।
Time frame time frame Naqvi ji time frame टाइम फ्रेम पाँच साल में आएगा।
इसलिए आप उसकी चिंता मत करिए।
सुमित सुमित जी, मैं इनको इनके भाषणों से तोलना चाहता हूँ।
वाह, सरकार, सुनिए भैया, सुनिए, सरकार सरकार पर,
इन्होंने चुनाव में जो जनता से वायदा करा, हमारे खिलाफ बोले, उससे तोलना है मुझे।
जेपी सर जेपी साहब जेपी साहब, ठीक है, आप, आपकी बात ठीक है, एक बार आप ही की काम कर रहा हूँ मैं, आप ही के लिए पूछ रहा हूँ ये ताकि आप अगले डिबेट में बोल सके जाके नकवी साहब से कि आपने वादा किया था।
अरे आपके खिलाफ तो आपके खिलाफ तो आप खुद ही थे।
नकवी साहब कोई डेट देना चाहेंगे, इन पाँच साल में आप आएगा जिसका मैंडेट लेके आए हैं आप?
नहीं, कोई डेट देखिए, हम कोई मनमोहन हम कोई मनमोहन सिंह जी और सोनिया गांधी तो है नहीं कि हम कहेंगे कि एक हफ़्ते में महँगाई घट जाएगी, पंद्रह दिन में जो है वो
कहीं अगले
चलिए
बेरोजगारी खत्म हो जाएगी।
अगले चुनाव में भी तो यही मुद्दा लेकर नहीं जाएँगे वापस।
हम जो है, हम जो है वो अगर काला धन दुनिया के किसी कोने में है,
भाग गए
चलिए, आप तीसरी बार इस बात को दोहरा
किसी जगह पर भी है तो वो वापस आएगा।
भाग गए।
रहे हैं, कम से कम संजीदा दिखाई देते हैं, इसके लिए मैं आपको शुक्रिया भी अदा करूँगा, लेकिन बहुत बेहतर होता कि अगर आप कोई टाइम फ्रेम दे पाते तो शायद देश की जनता और कन्विंस हो पाती कि हाँ वाकई में काले धन को लेकर जो इतनी बड़ी मुहिम चली, कैंपेन चला, इलेक्शन लड़ा गया, उसको लेकर सीरियस स्टेप्स लिए जा रहे हैं और एक एक डेट लाइन तय हो चुकी है। मैं ब्रेक में जा रहा हूं, ब्रेक के उस पार जब लौटेंगे तो कुछ और आंकड़े ओपिनियन पोल के जो हमारे सामने आए हैं, चौदह शहरों में जो सर्वे हुआ वो आकाश आपके सामने लेकर आएंगे इस ब्रेक के बाद।
IBN7 का और टुडेज चाणक्य का ये प्रतिष्ठित सर्वे है और देश की आवाज क्या है। आखिरी दो सवाल, प्रधानमंत्री का लोगों से संवाद कैसा रहा है? देश की आधी जनता को लगता है कि प्रधानमंत्री प्रभावी रहे हैं, सिर्फ आठ फीसदी लोग हैं जो कहते हैं कि वो प्रभावी नहीं रहे। अभी कहना जल्दबाजी है, ऐसा कहना है देश के लगभग उनतीस प्रतिशत लोगों का, और तेरह प्रतिशत लोगों ने कोई स्पष्ट राय व्यक्त नहीं की। और आखिरी सवाल, मोदी के कामकाज की सबसे बड़ी खूबी क्या है?
लीक से हटकर वो सोचते हैं, ऐसा 11 फ़ीसदी लोगों का कहना है। सरकार पर पूरा नियंत्रण है, ये बात 18 फ़ीसदी लोगों को पसंद है। लेकिन सभी मुद्दों पर प्रधानमंत्री मोदी की गहरी पकड़ है, ये तकरीबन उनतालीस प्रतिशत लोग देश के सोचते हैं और सख्त प्रशासक हैं, ये देश की चौथाई जनता को पसंद है। कोई साफ़ राय व्यक्त नहीं की सिर्फ़ सात प्रतिशत लोगों ने। देश की आवाज़ मोदी के साथ सुमित।
बिल्कुल कुछ कहना चाहेंगे जेपी अग्रवाल साहब नरेंद्र मोदी के इस इन आंकड़ों के बारे में, उनकी पर्सनैलिटी के बारे में?
सर मैं सर मैं दो चीज कहना चाहता हूं। पहला ये कि ये एक डिक्टेटरशिप तरीका है कि हर चीज हमारे काबू में रहनी चाहिए।
एक चौथाई लोग तो सख्त प्रशासक को पसंद कर रहे हैं।
दूसरा ये कि आपको अपनी बात को कहने के लिए स्थान चुनना चाहिए। लाल किले से आप पाकिस्तान का जवाब दे सकते थे, जिसके बारे में आपने कहा था हमारा एक सिर कटेगा तो हम सौ काटेंगे, लेकिन लाल किले से आप लेट्रिन बनाने की बात करते रहे, आपने पाकिस्तान, चीन या अपने बॉर्डर की बात नहीं करी, आपने अपने डिफेंस की बात नहीं करी।
पर मेरे ख्याल से ये मेरा अपनी निजी राय है जेपी अग्रवाल साहब, आप इससे डिफर हो सकते हैं, लेकिन जहां पाकिस्तान को मैसेज देना था तो उन्होंने दे दिया।
तो आप क्या दिखाना चाहते हैं दुनिया को? मुझे लगता है दोनों ही चीजें हमारे लोकतंत्र के लिए अच्छी नहीं है।
टॉक्स के पहले हुर्रियत के साथ जिस तरीके की बातचीत हुई उसके बाद उन्होंने टॉक्स को रोक दिया, कहीं ना कहीं संदेश दिया गया।
सुमित जी, सुमित जी, जो संदेश लाल किले से जाता है वो सारी दुनिया देखती है कि हमने पाकिस्तान के लिए क्या कहा।
उसी हफ्ते में।
आप सड़क पे खड़े होकर चिल्लाते रहे, इसका कोई फायदा नहीं।
कहां से जाता है ये महत्वपूर्ण है संजय पुगलिया जी, या फिर फैसले कड़े लिए गए हैं?
कैसे?
संजय जी।
स्कूल में जाके दे दो फिर।
सॉरी, फिर से सवाल पूछिएगा।
जी, आपसे हम यही पूछना चाह रहे हैं कि कड़े फैसले कहां से लिए जाते हैं, ये महत्वपूर्ण है, या फिर देश को अभी लगता है कि कड़े फैसले ले रही है सरकार जहां जरूरी है?
जहां लाल किले से बोलने वाला प्रधानमंत्री देश की भाषा दुनिया को लिए बोलता है, वहां वहां वहां
बिल्कुल जहां जरूरी है वहां कड़े फैसले ले रही है, विवाद हो सकता है, लेकिन डब्ल्यूटीओ डब्ल्यूटीओ के मसले पर एक
जेपी सर, ये सवाल
बोलना चाहिए।
ऐसा फैसला लिया जिससे सब लोग चौंके।
संजय जी से। जेपी सर, Sanjay ji continue please. Sanjay ji sir, Sanjay ji क्या आप सुन पा रहे हैं?
जी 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 जी, सॉरी सॉरी सॉरी, मुझे लगा अग्रवाल साहब।
ये
जी जी, नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि आ, सरकार कड़े फैसले ले रही है, इसको दो हिस्सों में बांटिए कि जो जरूरी टैक्टिक्स वाले और स्ट्रेटजी वाले इश्यूज हैं उस पर फैसले हो रहे हैं, जो पॉलिसी के बड़े इशू हैं उस पर वो वक्त ले रहे हैं और मुझे लगता है कि वो वक्त लेना उनका ठीक है। जहां तक पब्लिक से संवाद का सवाल है, दरअसल एक बहुत अजीब सी बात है और हम लोग मीडिया वाले हैं इसलिए फिर भी इसको ईमानदारी से कहना चाहिए कि ये हम लोगों के बावजूद लोगों से डायरेक्ट संवाद कर रहे हैं और वहां भी इनकी पॉपुलैरिटी बढ़ी है। जहां दिक्कत है और माइंडसेट में परिवर्तन की जरूरत है, अग्रवाल साहब से माफी चाहते हुए कहूंगा कि जिसको कहते हैं कि लाल किले से लैट्रीन की बात सुनी आप ये नहीं समझते कि वो कह करके किस तरीके से नरेंद्र मोदी घर घर में फैमिली मेंबर बन गए हैं।
बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब उनके बारे में जल्दी ही मोदी चाचा और मोदी मामा जैसे जुमले शुरू हो जाएँगे। तो जब पब्लिक से संवाद करना है ला, लाल किले से तो वो दूसरी जुबान है, लेकिन पाकिस्तान हो या डब्ल्यूटीओ, ये दूसरे मुद्दे हैं जिस पर सरकार दूसरे ढंग से पेश आ रही है। मुझे नहीं लगता है कि असर्टिव लीडरशिप पर कोई डिबेट हो सकती है नरेंद्र मोदी जी के बारे में।
जी। जी, एक क्विक रिएक्शन पाँच सेकंड में जेपी अग्रवाल साहब का आपका, जो संजय जी ने कहा।
सर, मैं बिल्कुल मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूँ। एक पद होता है, एक गरिमा होती है, एक स्थान है और देश का प्रधानमंत्री है, उस रूप में उस आदमी की बात को लिया जाना चाहिए और वो स्थान
ये इससे इससे कम से कम मैं सहमत नहीं हूँ। इस देश में शौचालयों की आवश्यकता आज की तारीख में सबसे ज़्यादा चीज़ों में से है। आपकी सरकार दस साल रही माफ़ी के साथ, और आपके सामने आपके मुँह पे बोल रहा हूँ, आप लोग वो इनिशिएटिव लेते हुए नहीं दिखाई दिए शुरुआत की कम से कम सात आठ सालों में।
सर आप बन
एक रिएक्शन आपका वाइंड अप करना है।
सर गुजरात में बन गए, सुमित जी गुजरात में बन गए क्या? आप गुजरात के स्कूलों की हालत देखिए, ये तो कॉर्पोरेशन का काम है सर, ये प्रधानमंत्री लाल किले से बोल रहा है जिस
अरे तो कोशिश तो कर रहे हैं ना। आप आप, आपने क्या किया माफ़ी के साथ?
देखिए,
चीज के बारे
एक कम
कैंपेन के दौरान जो चीज़ बिल्कुल स्पष्ट सामने उभर के आई थी कि इस देश के सबसे number one communicator Narendra Modi थे।
में, वही तो मैं कह रहा हूं, आपको अपनी गरिमा का मालूम नहीं।
वर्डिक्ट चुनाव जीतने के बाद, प्रधानमंत्री बनने के बाद कोई विपक्ष में से या ना उनके पार्टी में से कोई उनकी कम्युनिकेशन स्किल को दूर दूर तक चैलेंज कर पाया।
बिल्कुल।
वही कारण है कि आपके सर्वे में इतनी पॉजिटिव एंडोर्समेंट मिल रही है। सवाल ये भी है कि सर्वे में जो सवाल जिस तरह से लोडेड होते हैं उसमें एक तरह से प्रॉम्प्ट सजेशन होता है। क्या आपको लगता है कि नरेंद्र मोदी ने बहुत कड़े कदम उठाए, हाँ या ना? जब भी हाँ या ना में होता है तो नॉर्मली क्या होता है, जो सवाल का जो जो नुआंस होता है उसके बेसिस पे जाके उसका एंडोर्समेंट होता है।
जी जी। एक एक last comment last comment last comment
मुझे लगता है कि इस वक्त देश का मूड और चाणक्य का जो रीडिंग है वो शायद ठीक ही है, क्योंकि चाणक्य का जो असेसमेंट है वो देश में अगर आप लोगों से बात करें, कई तरह के लोगों के, तो लोगों में एक्सपेक्टेशन अभी भी हाई है, डिसअपॉइंटमेंट अभी भी लो है, और ये 100 दिन में अचीव करना काफी है।
जी।
इससे ज्यादा अचीव करना अब आगे आगे जाके नेक्स्ट 200 दिन उसमें दिखाई देगा।
अगर अगर थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट तो इसलिए है क्योंकि कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है।
मैं चलिए, मेरे पास वक्त की कमी है, माफ़ी चाहता हूँ निरंजन आपसे, दिलीप साहब आपसे, संजय पुगलिया जी शुक्रिया आपका, जी साहब शुक्रिया आपका, आप चारों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। लेकिन ये बात ज़रूर कहनी पड़ेगी कि आज जो लोगों ने उम्मीदें जताई हैं इस ओपिनियन पोल में, यही चुनौती होने वाली है नरेंद्र मोदी की और उनके सरकार के लिए कि अगले सौ दिन में इन उम्मीदों पर और खरा उतरना है, क्योंकि जब 200 दिन होंगे तब जनता ये नहीं देखेगी कि अभी 100 ही दिन हुए हैं।
तब सीधे बात होगी इन छह महीनों के कामकाज की। शुक्रिया आप सबका हमारे साथ जुड़ने के लिए। लेकिन आकाश, जाते जाते आज की वो तस्वीरें भी दर्शकों को दिखानी बहुत जरूरी है, जब नरेंद्र मोदी पाँच दिनों की यात्रा के बाद जापान से वापस दिल्ली लौटे। उनके चेहरे पर वो सुकून था, वो खुशी थी, जैसे कि बहुत बड़ी जीत हासिल करके वो लौट रहे हों। जाते जाते तस्वीरें आपके सामने हैं और जब नरेंद्र मोदी विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के साथ बात कर रहे थे तो वो खुशी, वो तसल्ली साफ देखी जा सकती थी।